नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी ने जारी किया छब्बीस हजार एक शिक्षकों की भर्ती। नियुक्ति नियमावली में संशोधन के बाद Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने राज्य के प्राथमिक व उच्च प्राथमिक स्कूलों में सहायक आचार्य के छब्बीस हजार एक पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इस संदर्भ में बुधवार को विज्ञापन जारी किया गया। इन पदों पर नियुक्ति Jharkhand प्रारंभिक शिक्षक संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के माध्यम से होगी, जिसमें सम्मिलित होने के लिए ऑनलाइन आवेदन 8 अगस्त से भरे जाएंगे। पद जिलावार व विषयवार निर्धारित किए गए हैं। इन पदों पर नियुक्ति के लिए अभ्यर्थी का अन्य योग्यता के अलावा शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। बता दें, इस परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम समय सीमा 7 सितंबर निर्धारित की गई है। परीक्षा शुल्क भुगतान करने के लिए 9 सितंबर तक लिंक खुला रहेगा तथा 11 सितंबर तक फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड करना होगा। वहीं समर्पित ऑनलाइन आवेदन में किसी प्रकार का संशोधन 13 से 15 सितंबर तक होगा। विपक्षी दलों की बैठक में जुबानी बातें ज्यादा। लोकसभा चुनाव को लेकर राज्य में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा पहले की भांति कांग्रेस और राजद के साथ गठबंधन की तैयारी में है। इस सिलसिले में राष्ट्रीय स्तर पर बन रही एकजुटता की कवायद में भी मोर्चा सक्रिय है। बता दें, मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन पटना और बेंगलुरु में हुए बैठकों में हिस्सा ले चुके हैं। गठबंधन का आकार सामने आने के बावजूद राज्य में इसकी मजबूती सीटों के बंटवारे पर निर्भर करेगी। Jharkhand मुक्ति मोर्चा की नज़र इस बार लोकसभा चुनाव में अधिक सीटों पर है, जबकि कांग्रेस दावेदारी छोड़ने को तैयार नहीं है। बता दें, 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में कांग्रेस ने मोर्चा के लिए 5 सीटें छोड़ी थी। कांग्रेस के खाते में 9 सीटें आई थी। कांग्रेस ने अंदरूनी समझौता के तहत 2 सीटें उस वक्त बाबूलाल मरांडी की पार्टी Jharkhand विकास मोर्चा के लिए छोड़ी थी। मरांडी अब भाजपा में है। कांग्रेस का दावा अभी भी उतनी ही सीटों पर है। Cm Hemant ने गिरिडीह को सात सौ तिरानवे करोड़ की सौगात दी। गिरिडीह के डुमरी में आयोजित समारोह को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को आरोप लगाया है कि केंद्र सरकार Jharkhand के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। गरीबों को दी जाने वाली सुविधाओं में भी केंद्र भेदभाव कर रहा है। समारोह को संबोधित करते हुए हेमंत सोरेन ने जहां अपनी सरकार की उपलब्धियों को गिनाया, वहीं केंद्र सरकार और विपक्ष पर जमकर प्रहार किया। मुख्यमंत्री ने गिरिडीह वासियों को करोड़ों की योजनाओं की सौगात भी दी है। सीएम सोरेन ने कहा है कि Jharkhand में सभी गरीब परिवारों को हरा राशन कार्ड दिया जा रहा है। ऐसे परिवारों को Jharkhand सरकार अपने खर्च पर मुफ्त में अनाज मुहैया करा रही है। इसके लिए Jharkhand को एफसीआई से अनाज नहीं दिया जा रहा। बाजार से अधिक मूल्य पर अनाज खरीदकर गरीबों के बीच राज्य सरकार बांट रही है।
Jharkhand में वज्रपात के साथ बारिश का अलर्ट। बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर एरिया बन रहा है, इसका असर Jharkhand में भी देखने को मिलेगा। भारत मौसम विज्ञान विभाग के Ranchi स्थित मौसम केंद्र के प्रमुख अभिषेक आनंद ने यह जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि Jharkhand के कई जिलों में वज्रपात के साथ वर्षा होने की आशंका है। उन्होंने कहा है कि उन्नीस जुलाई से तेईस जुलाई तक Jharkhand में ऐसी स्थिति बने रहेगी। मौसम केंद्र ने वज्रपात के साथ वर्षा का अलर्ट भी जारी कर दिया है। कहा है कि Ranchi में तेईस जुलाई तक आसमान में बादल छाए रहेंगे। हर दिन कम से कम एक बार या दो बार हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी। अधिकतम और न्यूनतम तापमान क्रमशः तीस से इकतीस और तेईस से चौबीस डिग्री रहने की उम्मीद है। रघुवर दास ने पटना लाठीचार्ज की जांच रिपोर्ट सौंपी। पटना में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं एवं नेताओं पर लाठीचार्ज को रघुवर दास की अगुवाई वाली समिति ने अपनी जांच रिपोर्ट सौंप दी है। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने लाठीचार्ज को राज्य प्रायोजित हिंसा करार दिया है। साथ ही उन्होंने मांग की है कि इस हिंसा की केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई से जांच कराई जाए। रघुवर दास ने बुधवार को अपनी रिपोर्ट भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा जेपी नड्डा को सौंपी है। नई दिल्ली में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष को जो रिपोर्ट जांच कमेटी के संयोजक रघुवर दास ने सौंपी है, उसमें कहा गया है कि पटना में लोगों और कार्यकर्ताओं से बात करने के बाद एक चीज़ बिल्कुल स्पष्ट हो गई है कि उस दिन की घटना राज्य प्रायोजित हिंसा का हिस्सा था। पुलिस और प्रशासन ने षड्यंत्र के तहत भाजपा कार्यकर्ताओं को घेरा और उसके बाद बर्बरतापूर्वक उन पर लाठीचार्ज किया। Jharkhand में 22 लाख नए वोटर्स जुड़ेंगे। पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत जमशेदपुर के सिदगोड़ा स्थित टाउन हॉल में Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि पूरे Jharkhand में करीब 22 लाख लोग मतदाता सूची में जोड़े जाएंगे। इसके लिए पूरे राज्य में कार्यरत उनतीस हज़ार पाँच सौ बी एल ओ की जिम्मेदारी अधिक महत्वपूर्ण है। पूर्वी सिंहभूम की छह विधानसभा में एक पॉइंट जीरो सात लाख नए मतदाता का नाम जोड़ा जाना है। सिदगोड़ा टाउन हॉल में बुधवार को आयोजित मतदाता सूची का विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण 2024 कार्यक्रम को के रवि कुमार द्वारा संबोधित किया गया। गैर भाजपा शासित राज्यों के साथ केंद्र कर रहा सौतेला व्यवहार। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि केंद्र सरकार गैर भाजपा शासित राज्यों के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। राज्य सरकार जब भी केंद्र से किसी कार्य में मदद मांगती है तो टाल मटोल किया जाता है। मुख्यमंत्री बुधवार को डुमरी के केबी हाई स्कूल मैदान में आयोजित कार्यक्रम में बोल रहे थे। Hemant सोरेन ने इस अवसर पर उनासी हज़ार तीन सौ इक्यासी पॉइंट छः दो एक लाख रुपए की लागत वाली एक सौ अट्ठासी योजनाओं की सौगात गिरिडीह जिले को दी है। इसमें अड़सठ सौ इक्कीस पॉइंट छः सात एक लाख रुपए की अट्ठाईस योजनाओं का उद्घाटन और बहत्तर हज़ार पाँच सौ उनसठ पॉइंट नौ पाँच लाख रुपए की एक सौ साठ योजनाओं का शिलान्यास शामिल है। वहीं पंद्रह हज़ार लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण भी किया गया। उपस्थित जन समूह को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि केंद्र राज्य सरकार के साथ पूर्व से ही ऐसा व्यवहार करते आ रहा है। एफसीआई के गोदाम में जो अनाज केंद्र सरकार से भेजी जाती थी उसे बंद कर दिया गया है।
राज्यपाल ने जैन यूनिवर्सिटी बिल सरकार को लौटाया। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने जैन यूनिवर्सिटी बिल Hemant सोरेन सरकार को लौटा दिया है। उन्होंने राज्य सरकार से पूछा है कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी की गड़बड़ियों पर जांच कहां पहुंची है। बता दें, Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने राज्य विधानसभा द्वारा पारित जैन यूनिवर्सिटी बिल पर आपत्ति जताते हुए उसे राज्य सरकार को लौटा दिया। उन्होंने सरकार से पूछा है कि राज्य में पहले से चल रही प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में गड़बड़ियों की जांच के लिए सरकार ने क्या कदम उठाए हैं। सरकार और विधानसभा ने इसके लिए जो कमेटियां गठित की थी उनकी रिपोर्ट कहाँ है और उन पर क्या कार्रवाई हुई है। Jharkhand में खाली बोतलों से बनेगा टी शर्ट। पानी पीकर जिस प्लास्टिक बोतल को फेंक देते हैं वह उपयोगी भी हो सकता है। इन बोतलों को रिसाइकल कर कई काम में लाया जा सकता है। इससे अब टी शर्ट बनेंगे, जिससे पर्यावरण संरक्षण की दिशा में बड़ा बदलाव आएगा। इस बदलाव के सूत्रधार बनेंगे जमशेदपुर के स्कूली बच्चे, क्योंकि बच्चे ने ही इस बेकार बोतलों को जुटाना शुरू किया है। इन्हें जुटाकर बच्चे स्वच्छता पुकारे नाम की संज्ञा को सौंप रहे हैं। यह एनजीओ इन बोतलों को रिसाइकल करने की प्रक्रिया तक पहुंच रहा है। इस प्रक्रिया के बाद बोतलों से पॉलीएस्टर के टी शर्ट तैयार किए जाएंगे। लोयोला स्कूल बिष्टुपुर के बच्चों ने दस हज़ार खाली बोतलों की पहली खेप स्वच्छता पुकारे संस्था को सौंप दी है। स्कूल की वाइस प्रिंसिपल जयंती शेषाद्री ने बताया है कि बच्चों ने अभियान चलाकर बोतल घर घर से जुटाए हैं। स्वास्थ्य विभाग ने सर्पदंश को लेकर जारी की एडवाइजरी। Jharkhand में सर्पदंश के मामले काफ़ी बढ़े हैं। पिछले एक माह में मौत का ग्राफ भी बढ़ा है। बुधवार को स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सर्पदंश से संबंधित एडवाइजरी जारी की है। बताया गया है कि राज्य के विभिन्न जिलों में एंटी स्नेक वेनम की पंचानवे सौ बत्तीस डोज उपलब्ध है। स्वास्थ्य विभाग ने रिम्स निदेशक समेत सभी मेडिकल कॉलेजों को प्रचार और सभी जिलों के सिविल सर्जन को पत्राचार करते हुए सर्पदंश से होने वाली आकस्मिक घटनाओं के बचाव, रोकथाम और उपचार से संबंधित मार्गदर्शिका का अनुपालन करने का निर्देश दिया। विभाग की ओर से जारी एडवाइजरी में कहा गया है कि सर्पदंश से लोगों की मौत का मुख्य कारण इलाज में देरी और समुदाय में जागरूकता की कमी है। राज्य में पाए जाने वाले सांप की 250 से अधिक प्रजातियां में केवल 25 प्रतिशत ही जहरीली है।